दोस्तों आज की जो वीडियो है वो बहुत ही खास होने वाली है और बहुत ही ज़्यादा यूनीक भी होने वाली है और बहुत ही ज़्यादा महगी भी होने वाली है तो आज हम लोग बनाने वाले हैं बहुत बड़ी चॉकलेट बहुत बड़ी चॉकलेट वो भी डेरी मिल्क चॉक्लेट था वहां है हैं वह सारी शोपोड़्या-चॉक्लेट है यहां पर चॉक्लेट से भर चुकी है आप लोग देक सकते हों यहां से ले कर यहां तक पूरे में चॉकलेट साथ और इस तरीके के packet से हमारे पास में ये जो है 100 रुपय का pack आता है और हमारे पास में इस तरीके के 50 packet से हैं तो हम लोग क्या करेंगे भाई इन 50 चोकलेट से एक बड़ी चोकलेट बनाने कुशी करेंगे क्यों कि भाई साब हमारा काम है क्रेजी करना वैसे तो ये जो चोकलेट है ये भी अपने आप में इतनी चोटी नहीं है काफी बड़ी है लेकिन जब पचास चोकलेट से एक बनेगी तो वो क्या मॉंस्टर साइज की होगी कितनी बड़ी होगी और कितनी मजदार होगी तो दोस्तों इतनी सारी चोटी से एक चोटी बनाना अपने आप में थोड़ा सा मुश्किल है और उसके लिए हम जो मैताट यूज इउज करने वाले हैं जो मैने तोछा है वो यह है कि इन सभी को पहले थोड़ा सा गरम करेंगे गरम करके जो चौकलेट है वो सोफ्ट हो जाती है और उसके बाद में एक साथ मिल जाएगी फिर इसको एक बड़े साचे में डाल देंगे तब जाकर चॉकलेट है बड़े साइज की वह तैयार हो जाएगी ठीक है तो यहां पर हमारे जो जो रखते हैं उसको रखते हैं इसके उपर और इसमें डालते हैं चॉकलेट तो भाई पहले चॉकलेट के साथ में शुरुआत कर रहे हैं और जो चॉकलेट है यार वो भी बाहर रखी रखी काफी सॉफ्ट सी हो गई है आप लोग देखो कुछ इस तरीके की यहां पर चॉकलेट है यह तो डाल रहे हैं इसके अंदर पहली गई दूसरी आने दो जलने लग गई यह तो दोस्तों यहां पर हमने थोड़ा सा सिस्टम चेंज किया है कल जो है अंधेरा भी हो रहा था तो हमने बीच में रोख दिया था और यह चॉकलेट ने जलने लगी थी कड़ाई में तो कड़ाई में पानी डाला उसके उपर हम यह भगोना रख रहे हैं ताकि गरम पानी जो भगोना वह गरम हो और चॉकलेट जो है वह गरम पानी की वैसे मेल्ट हो ताकि यह जो है जले नहीं तो भाई सारी चॉकलेट डालने के लगभग 15-20 मिनट के बाद में अब आप लोग देख सकते हैं जो चॉकलेट है वह सारी की सारी जो है अपस में मिल चुकी है और यह जो भगोना यह कितना ज्यादा भर चुक है और गाईस यह टेकनीक बढ़िया काम करीए इसमें ना तो चॉकलेट जली है ना ही खराब हुई है तो अब हम इस चॉकलेट को निकाल सकते हैं जमाने के लिए तो इस बड़ तो गाईस यहां पर हमने इस पूरी ट्रे के अंदर जो चॉकलेट से उसको डाल दिया है और अब यह जो है भाई साब अभी तो काफी गरम है और यह बहुत गरम है इसको टच भी नहीं कर सकते इतना गरम है तो अब हमको इसको थंडा करना पड़ेगा जिसके लिए कि हमको इसको फ्रीज या फिर फ्रीजर में रखना पड़ेगा या फिर इसको डीप फ्रीज में रखना पड़ेगा ताकि ठंडा हो जाए लेकिन ऐसे कैसे नहीं रखेंगे इसको लगबग दो घंटे चाओं में रख देंगे उसके बाद में इसको फ्रीजर में रख देंगे और तो गाइज फाइनली आज अगला दिन और आपके सामने पेश है सबसे बड़ी चोकलेट यहाँ पर दोस्तों यह जो है अब जम चुकी है पूरी रात जो है डीप फ्रीज में रखी रही उसके बाद दिन में भी फ्रीज में रखी रही और अब जाकर के जो चोकलेट है वो इसको अपने हाथ में भी कुछ इस तरीके से उठा सकता हूं देखो गाइज यार क्या साइज है इसका और भाई साब इसका वजन भी जो है काफी जादा है यह ट्रे भी वैसे लोहे की है लेकिन अगर मैं चोकलेट के बाद करूँ हमको 50 चोकलेट हमने ली थी एक चोकलेट से इसका मोंस्टर साइज है देखो एक बाई इसको मेरे से कंपैर करो मेरे सर से कंपैर करो कितना ज़्यादा बढ़ा है ना और भाई साब अरे यार हाथ ठक जाते हैं इसको पगड़ पगड़के और गाई एक बात और हुई है यहां पर फ्रीजर में रखने की वैसे एक च साइड से भी ठीक है तो मैं यहां पर इसको simply उल्टा कर दूँगा और जो ट्रे है उसको हटा दूँगा एक ही जटके में मुझे करना पड़ेगा यहां पर कर दू गाइज यह लो थिक अरे जादा ना तूट गई हो जटका मार दिया गाइज चलो कोई नहीं आप तूटे ही इतनी बरी चोकलेट वहां ब्लब इतना बड़ा साइज तो हैंड वी और इसकी मोटाई देखो यह एक पर यार क्या मोटाई है इतने बड़े साइज की चोकलेट है एक दो तीन पीसे हो गए है शायद जो है मैं इस टुकडे को एक टुकडे को उठा सकता हूँ अपने हाथ में या फिर नहीं यार मैंने इसको जोर से रख दिया तो शायद यह भी टूट गया यहां से लेकिन फिर भी ट्राय करूँगा य देखो गाईज अब कोई लोहा नहीं है सिरफ और सिरफ चोकलेट का टुकड़ा है और आप लोग देखरो इस साइड से एकदम जमी हुई है यहां से एकदम जमी हुई है और इस साइड से पिखलने लग गई है अलगी दिख रही है क्योंकि गाईज सूरज जो है वो उपर लायक है फिलाल और इसको जो है भाई मुझे लगता है कई दिन तक यह चलने वाली है और पूरा टेबल हमने पहले ही साफ कर दिया ताकि उसके उपर हम जो भी रखे हो एकदम क्लीन रहे तो अब है इसको टेस्ट करने की बारी बड़े वाले टुकड़े मैं से लूंगा मै एक धी साथ तो चॉकलीट के होगा फ़र कोई नहीं तो कैसे इतना बढ़ा जो चॉकलीट है अ उसको अभे बड़ु नी है इसे Ryan बड़े जो है वो भी आने वाला है कितने लोगों पता है कि आपके बने का में लेका बाटा नीचे बताओ कमेंग सब तो यह मैंने दो पीस कर लिये इन पर इसं करेगा के pessoal मना तो ऐसे भी नी ग्रेजा कि आ के जाओ तू आक हुआ है है एक दम एक हम प्यों ऐसे तुमको दर्शक बनाने के लिए खिला एदा एक टेस्ट बताने के लिए खिला रहे हैं इतना सा तुकड़ा भी कम से कम शायद 30-40 रुपय गद हुआ अंदर से एक दम जमी हुई है और बहार से पिगली हुई है उसका डीजन शायद यह ह है गडमी जो है दोनों साइड से लग रही है और बीच में जो है काफी मोटी है चोकलेट इसलिए बीच में सॉलिड है तो गाइस मुझे उम्मीद है कि आपको इतनी बड़ी चोकलेट देख करके मजा आया होगा जाई इस चोकलेट को बनाने की कीमत भी 5000 रुपय यह जो च चोकलेट हमने आज खागर के देख लिए वह इतने बड़े साइज की और गाइज एक बात और कहना चाहता हूं कि जादा चोकलेट खाना भी हैल्थ के लिए अच्छा नहीं होता तो आप ऐसा बिलकुल मत करना कि आप इतनी सारी ले आओ बना लो फिर उसको खाते रहो फिर तो अगर आपको मजा है वीडियो में तो लाइक जरू से कर देना मैं ज्यादा कुछ कर भी नहीं बारा चैनल को सब्सक्राइब कर लो ऐसे हैं और मजदार वीडियो के लिए तो चलो फिर मिलते हैं कि वीडियो में जब तक के लिए नमस्कार बाइवाई